जय हिंद दोस्तों। तो देखो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर हम बात करने वाले Bitcoin Cash के बारे में। तो देखो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटा सा disclaimer, crypto market high risky है, हाई वोलेटाइल है, सोच समझ कर ही इन्वेस्टमेंट करें, लोन लेके यहाँ पर पैसा ना डालें। प्लस यहाँ पर हमारा एक प्लानिंग है कि हम डेली छः वीडियो अपलोड करें, फटाफट फटाफट अच्छे खासे कोई नहीं आपको दिखाए, क्योंकि आप पूरी डिटेल में देखोगे तभी आपको समझ में आएगा, तभी आपको इन्वेस्टमेंट करने का मन होगा, तभी आपको पता चलेगा कि इसका फ्यूचर क्या है। तो आप चैनल डेली चेकआउट करते रहे Online Crypto School, क्योंकि सभी का नोटिफिकेशन आपके पास नहीं पहुंचेगा। आपका क्या प्लान है मुझे कमेंट में बिल्कुल बताइए, ये फैसला हमारा सही है या गलत है। और हमारा एक और प्लानिंग है, जैसे यहाँ पर सात आठ महीनों के अंदर Bull Run स्टार्ट होगा, उसके बाद ओनली ऑन यहाँ पर हम लाइव करेंगे, फिर वीडियो अपलोड नहीं करेंगे, लाइव में प्रॉफिट बुक कराएंगे। ये हमारा प्लानिंग है। अभी फटाफट लर्निंग करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर बात कर लेते Bitcoin Cash के बारे में। तो Bitcoin Cash सेम बिटकॉइन की तरह इसका भी माइनिंग होता है, इथेरियम की तरह इसका भी माइनिंग होता है, Halving भी होता है। देखते आगे इसकी सप्लाई के बारे में देखें। सबसे पहले इसका मैक्सिमम सप्लाई सेम बिटकॉइन जितना 21 मिलियन, फिलहाल अभी सर्कुलेट के अंदर one crore ninety one lakh seventy thousand nineteen B C H. फिलहाल अभी ये मान लो कि इथेरियम की जगह ले लेता है। तीसवा रैंक है, सेकंड रैंक पर फिलहाल आ जाता है, इतना इसमें पैसा आ जाता है, तो इसका प्राइस चार हज़ार डॉलर प्लस हो सकता है। ये पहली बात हो जाती है। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर Bitcoin Cash भी बिटकॉइन की फैमिली में से बिलोंग करता है, क्योंकि बिटकॉइन की ब्लॉकचेन का एक हार्ड फोर्क करके इस कॉइन को 1 अगस्त 2017 में बनाया गया है। अब यहाँ पर आगे बात करेंगे कि इसका Halving लास्ट 8 अप्रैल 2020 को हुआ था। तब लोगों को पहले मिलता था 12.5 Bitcoin Cash, जब Halving हुआ तो इसको घटाकर 6.25 Bitcoin Cash दिया जाता है, जो माइनर है उसको, मतलब सेम बिटकॉइन की तरह है। आगे यहाँ पर बात करेंगे तो देखो भाई, यहाँ पर टाइमिंग चल रहा है, जैसे कि यहाँ पर हमने स्क्रीनशॉट खींचा है, ये टाइमिंग है एक साल, यहाँ पर 244 दिन 10 घंटा और यहाँ पर मिनट एंड सेकंड दिया गया है। उसके बाद इसका Halving होगा और डिमांड बढ़ जाएगी और इसका प्राइस बढ़ जाएगा। फिलहाल इसका प्राइस चार हज़ार डॉलर के अराउंड अराउंड होना चाहिए, बट काफ़ी कम है। जैसे जैसे इसका यूज़ केस बढ़ेगा, जैसे जैसे Halving होता जाएगा, लॉन्ग टर्म के अंदर आप कहते हैं ना कि 2030 तक कौन सा कॉइन होगा, तो एक कॉइन पक्का होगा, Bitcoin Cash.
अब यहाँ पर आगे बात करेंगे, यहाँ पर इसने डिटेल में बताया कि यहाँ पर गवर्नमेंट बैंक मनी को प्रिंट करती है, बट ये Bitcoin Cash 21 मिलियन से ज़्यादा प्रिंट नहीं हो सकता है। यहाँ पर लिमिटेड है कि इसके ज़्यादा इसकी सप्लाई मार्केट के अंदर आ ही नहीं सकती है। सबसे बड़ा पॉइंट ये भी हो जाता है। अब यहाँ पर बात करेंगे एवरेज फीस, इसका फीस कितना लगता है, transaction fees zero point four time zero one six B C H मतलब Bitcoin Cash. U S D T में देखें zero point double zero two one dollar, काफ़ी कम फीस इसका हो गया है। और बिटकॉइन के दायरे में देखो बिटकॉइन का फीस काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। अब यहाँ पर आ, आगे बात करेंगे पर सेकंड, इसमें ताकत है 116 ट्रांजैक्शन करने की, पर सेकंड 116 ट्रांजैक्शन होते हैं। जैसे बिटकॉइन के अंदर मैक्सिमम पर सेकंड सात ही ट्रांजैक्शन होते हैं, इसलिए तो इसका हार्ड फोर्क किया और इसको बनाया। डिटेल में बातचीत हो गई कि इसका भी Halving होता है, ट्रांजैक्शन फीस के बारे में बातचीत हो गई। तो लेने का मन तो करेगा कि एक आध Bitcoin Cash लॉन्ग टर्म के लिए होना चाहिए, कहीं ना कहीं इसका प्राइस बिटकॉइन के पीछे पीछे जाना चाहिए, उसके आसपास ही रहना चाहिए। सप्लाई भी सेम है। एक बात है कि इसका यूज़ केस बिटकॉइन जितना नहीं है, तो आने वाले टाइम में इसका यूज़ केस भी बिटकॉइन जितना हो सकता है, ये बात याद रखना। अब देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर चार्ट देखेंगे तो एकदम से बॉटम पर है। जैसे 2020 के बाद देखा जाए तो एकदम लोअर लो है 131 डॉलर। फिलहाल देखो आप ऊपर यहाँ पर देखोगे इसका ऑल टाइम हाई 1600 डॉलर गया हुआ है। मतलब आप कोई टेन एक्स कॉइन ढूंढ रहे हो तो Bitcoin Cash में एक रिस्क उठा के आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, क्योंकि सेफ्टी भी उतना मिलता है। बिटकॉइन की फैमिली में से बिलोंग करता है, इसलिए इसमें सेफ्टी भी अच्छा है। प्रीवियस चार्ट अभी फ़िलहाल यहाँ पर कम्प्लीटली नहीं दिया गया है। प्रीवियस चार्ट दूसरे एक्सचेंजों के अंदर कम्प्लीटली जहाँ जहाँ दिया गया है, 2018 के अंदर 4000 डॉलर इसका ऑल टाइम हाई है। प्रीवियस Bull रन के अंदर 1600 डॉलर गया हुआ कॉइन है। तो आने वाले टाइम में अगेन इसमें दम है कि ये रैंक ऐसे ही हासिल करता रहे, या तो इसके ऊपर थोड़ा सा भी ग्रोथ कर ले रैंक के अंदर, अभी तो तीसवा है बट और ग्रोथ कर ले तो कहीं ना कहीं इसका प्राइस दस हज़ार डॉलर पंद्रह हज़ार डॉलर भी जाना चाहिए। आपकी क्या व्यू पॉइंट है कमेंट में बिल्कुल बताएं। Good bye.